सीमा सुरक्षा बल BSF के उनसठवें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में प्रस्तुत है बल के महानिदेशक श्री नितिन अग्रवाल IPS से राष्ट्र निर्माण में सीमा सुरक्षा बल के योगदान पर एक विशेष भेंटवार्ता। भेंट करता है वरिष्ठ प्रसारण कर्मी नीलम मलकानिया।
नमस्कार, मैं नीलम मलकानिया इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत करती हूँ। शौर्य, वीरता, साहस को अगर देखें, एक छवि मन में उभारें, अगर इनका पर्सोनिफिकेशन किया जाए, मानवीकरण किया जाए, तो जो छवि मन मस्तिष्क में उभरती है वो है हमारे सैन्य कर्मियों की, हमारे सुरक्षा बलों की। भारतीय सैनिक, भारतीय बल साहस और वीरता का जीता जागता स्वरूप है। और जब बलों की बात चलती है तो देश की प्रथम सुरक्षा पंक्ति का नाम तुरंत याद आता है, जो है सीमा सुरक्षा बल, BSF, border security force. BSF के उनसठवें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है महानिदेशक महोदय सीमा सुरक्षा बल श्री नितिन अग्रवाल को। आइए अपने बल को आज थोड़ा और जानते हैं। नितिन अग्रवाल जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
जब हम अपने बलों की बात करते हैं तब मन में बहुत सारे सवाल होते हैं। जो लोग किसी भी तरह सुरक्षा कर्मियों को जानते हैं व्यक्तिगत रूप से, उनकी जिज्ञासाएं भी होती हैं, और जो आम लोग हैं जो किसी भी तरह जुड़े नहीं हैं हमारे पुलिस कर्मियों से, हमारे बलों से, सैनिकों से, उनके सवाल तो अनगिनत होते हैं। तो आज उन सबके सवालों को लेकर मैं आपके सामने यहाँ बैठी हूँ। और जब हम उनसठवें स्थापना दिवस की बात कर रहे हैं तो शुरुआत इसी से करते हैं कि इस पूरी यात्रा को आप कैसे देखते हैं?
बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा नीलम जी। एक दिसंबर 1965 से आज उनसठ साल हो गए हैं और इन सालों में BSF ने अनेक बड़े बड़े आयाम पार किए हैं, तय किए हैं।
जी।
पहले तो साइज़ को ले लें, शुरू में जब बनी थी कुल 25 बटालियंस थी और इतना बड़ा बॉर्डर था, तकरीबन 3000 किलोमीटर वेस्टर्न फ्रंट पे, और ईस्ट पाकिस्तान जो था वो अनदर 4000 किलोमीटर्स प्लस।
जी।
तो इतने बड़े बॉर्डर को गार्ड करने के लिए बहुत कम टुकड़ियाँ थीं। धीरे धीरे इसका साइज़ में इजाफा हुआ, बढ़ोतरी हुई और ये बन के आज तकरीबन 200 बटालियन के करीब पहुंच गई है। तो मैं समझता हूँ आठ गुना बड़ी हो गई। और उसके अलावा इसमें और बहुत सारी चीज़ें जुड़ गईं। जैसे आप जानती हैं राजस्थान में भी BSF है, क्योंकि पाकिस्तान बॉर्डर वहाँ पर है, तो वहाँ पे हमने ऊँट इस्तेमाल किए हैं।
जी।
तो ऊँटों वाली फ़ौज ये मेरे ख़्याल में यूनिक ही है अर्धसैनिक बल में तो किसी में नहीं है, हो सकता है आर्मी में भी जहाँ तक मेरी जानकारी है ऊँट नहीं है, घोड़े तो सब जगह हैं लेकिन ऊँट नहीं है।
हम्म।
तो ये एक बड़ी यूनिक चीज़ है। तो हमारे जो सीमा प्रहरी हैं राजस्थान के क्षेत्र में जहाँ डेजर्ट है, मरुभूमि है, तो वहाँ ऊँटों की मदद से काफ़ी लंबा रास्ता तय करते हैं और अपनी ड्यूटी को अंजाम देते हैं और सीमा को सुरक्षित रखते हैं।
जी।
ऐसे ही हमारे पास कई सारे बोट्स और वाटर क्राफ्ट्स हैं, स्पीड वाले भी हैं और कुछ ऐसी पोस्टें हैं जो पानी के अंदर ही हैं, पानी में ही रहते हैं 24 घंटा, उनको हम फ्लोटिंग बीओपी कहते हैं।
हम्म।
और ये फ्लोटिंग बीओपी एक तरह का बड़ा जहाज़ समझ लीजिए जो हमेशा एंकर रहता है पानी में और वहीं से छोटी-छोटी बोटों से निकल के हमारे सैनिक वो पानी में पेट्रोलिंग करके अपनी सीमा को सुरक्षित रखते हैं और कोई इन्फिल्ट्रेटर है तो उसको चेक करते हैं या कोई स्मगलिंग एक्टिविटी की कोशिश करता है तो उसकी रोकथाम करते हैं।
हम्म। जी। जी।
और उसके अलावा हमारे पास एयर विंग भी है जिसमें कई सारे हेलीकॉप्टर्स हैं और जहाज़ भी हैं।
हम्म।
और हम पहले बीहड़ों में नहीं थे, नक्सल क्षेत्र में नहीं थे, वहाँ भी हम पहुँचे हुए हैं। अभी हम उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में हमारी 16 बटालियन वहाँ लगी हैं। काफ़ी इम्पोर्टेंट काम वो कर रहे हैं सैनिक, जान का खतरा भी है, हमारी शहादतें भी हुई हैं और हमने कई सारे अचीवमेंट भी हासिल की हैं, नक्सलों को पकड़ा भी है, उस नक्सल प्रभाव को बहुत कम किया है।
यानी हम कह सकते हैं कि जल, थल, नभ सब आपके हाथों में सुरक्षित है। और ऊँट सवार दस्ते की बात अभी हुई तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि गणतंत्र दिवस परेड की हम लाइव कमेंट्री करते हैं आकाशवाणी से। तो जब वहाँ परेड हो रही होती है कर्तव्य पथ पर, तो जब ऊँट सवार दस्ते की एंट्री होती है तो जो पब्लिक का जोश होता है ना, उनकी खुशी होती है, वो देखते ही बनती है। और हमें हमारे बूथ तक उनकी तालियाँ सुनाई देती है, उनका उल्लास और वो जो आन बान शान से सब ऊँट पर आते हैं, तो सच में बेहद अनूठी छवि होती है।
जी।
तो उस
धन्यवाद नीलम जी ये बताने के लिए। मैं अपने ऊँट दस्तों के जो साथी लोग हैं उनसे ये बात शेयर करूँगा, उन्हें भी बेहद खुशी होगी इस बात की।
जी। जी बिल्कुल। और रेगिस्तान के जहाज़ को बहुत सारे छोटे बच्चे जो परेड देखने आए होते हैं वो बहुत जिज्ञासा से देखते हैं और खूब खुश होते हैं।
जी।
और मैं आपसे <laughs> ये बात छुपाना नहीं चाहूँगी क्योंकि वो खुशी हम में भी होती है उस वक्त जब ऊँट सवार दस्ता जैसे ही आता है कर्तव्य पथ पर, तो सलामी मंच के बराबर हम बैठे होते हैं, वहाँ से कमेंट्री करते हैं, आँखों देखा हाल अपने हम सभी श्रोताओं तक पहुँचाते हैं।
जी।
तो ऊँट सवार दस्ते का डिस्क्रिप्शन देने के लिए इतना कुछ होता है ना, जैसे ऊँटों को सजाया जाता है, जो कर्मी उनके ऊपर सवार होते हैं, जिस अंदाज में वो ऊँट को चला रहे होते हैं और जिस तरह से ऊँट गर्दन हिलाकर ऐसा लगता है कि तीनों सेनाओं के जो सर्वोच्च कमांडर हैं, हमारे राष्ट्रपति जी का पद, उनको सलामी देते हैं, तो बहुत अनोखी छटा वो होती है।
उनको सलामी दे रहे हैं। हमारे पास ऊँट पे पेट्रोलिंग के अलावा ऊँट के ऊपर हमारा बैंड भी है जो इधर से गुजरता है, जो कर्तव्य पथ से, तो वो भी आपने देखा होगा।
हाँ जी, परेड में जो जी। जी
ऊँट के ऊपर बैंड रहता है।
बैंड रहता है। और अलग अलग वेशभूषा, वर्दी जो होती है तो
जी। बिल्कुल, बड़ी रंगीली चमकीली होती है जो डेजर्ट में एज it is spirits को लिफ्ट करती है।
जी। अभी आपने बताया कि बहुत लंबी सीमाएं जो हैं हम पड़ोसी देशों के साथ अपनी साझा करते हैं और उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भी होती है।
जी।
तो हमारी सीमाएं हमारे दो पड़ोसी देश जो हैं उनके साथ साझा होती है और दोनों के साथ जो भारतीय संबंध है उनमें अंतर है।
जी।
तो ऐसे में क्या BSF की जो अपनी ड्यूटी होती है उसमें भी कुछ बदलाव आता है?
थोड़ा बहुत वो इसलिए क्योंकि जो चैलेंजेस पाकिस्तान बॉर्डर पे हैं और जो बांग्लादेश बॉर्डर पे हैं उनमें थोड़ी भिन्नताएं हैं।
जी।
जैसे पाकिस्तान साइड से जो हमारे ज़्यादातर बॉर्डर फेंस्ड हैं, जहाँ फेंस नहीं है वहाँ दूसरे सुरक्षा के उपाय हैं, और उसके अलावा मूवमेंट टू एंड फ्रो अभी नहीं है फ़िलहाल, और बहुत ही कम मूवमेंट है जो भी बहुत ज़्यादा रेगुलेटेड किसी कारण से दोनों सरकारें जहाँ एग्री करती हैं, अदरवाइज़ नहीं है।
हम्म। हम्म।
वहाँ से जो खतरा होता है इन्फिल्ट्रेशन का, आगे टेररिस्ट घुस सकते हैं, क्योंकि पहले घुसते रहे हैं, अभी भी श्रम चलते रहते हैं, आप लोग आए दिन मीडिया में देखते होंगे, पढ़ते होंगे।
हम्म। जी।
और हथियारों की तस्करी, हथियारों का उसके इलीगल हमारे देश में लाना टेररिस्ट की मदद के लिए, और ड्रग्स लार्जली हेरोइन जो अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा ग्रो होती है, कुछ पाकिस्तान के प्रदेशों में भी ग्रो होती है, और उससे हेरोइन बना के ओपियम से उसको लाया जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
जब से ये ड्रोन्स का ईजाद हुआ है तो वो ड्रोन्स के ज़रिए भेजना शुरू किया है। अभी इस साल में तकरीबन हमने 300 किलो से ज़्यादा हीरोइन बरामद कर ली है, और कम से कम 100 ड्रोन हमने गिराए होंगे।
हम्म।
ड्रोन जो गिर नहीं पाए लेकिन उसका सामान हमने जब्त किया जो हीरोइन गिरा के गया, ऐसा भी हुआ।
हम्म। जी।
फिर कुछ एक क्षेत्रों में वो टनल्स का इस्तेमाल करते हैं, टनल्स के थ्रू आतंकवादी को या किसी अनवांटेड एलिमेंट को घुसा के या उसके ज़रिए हेरोइन लाना, हथियार लाना, वो सब भी करते हैं।
हम्म।
तो वो भी हम लोगों ने पकड़ी और टनल के तरफ भी हमें तवज्जो देनी होती है। जहाँ तक बांग्लादेश बॉर्डर का सवाल है, वहाँ पे दूसरे चैलेंजेस हैं।
हम्म।
वहाँ पे इलीगल इमिग्रेशन बहुत ज़्यादा लोग करते हैं। शुरू से ही जब से बांग्लादेश बना है, बल्कि उसके पहले से ही बांग्लादेश से बहुत लोग हिंदुस्तान में आए हुए हैं, रह रहे हैं, कुछ इलीगल हैं, कुछ लीगली आए हैं, तो ये सब चलता रहता है।
जी।
तो उसको चेक करना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है।
तो ऐसे में जो हम कहेंगे कि दोस्त और दुश्मन के बीच का फ़र्क कैसे पता चलता है, क्योंकि जिन्हें मदद चाहिए उन्हें मदद भी दी जाती है, जिन्हें जानकारी नहीं है उन तक सही जानकारी भी पहुंचानी है, लेकिन साथ ही जो खतरा है उसे हमें टालना भी, उसका सामना भी करना है।
हम्म, हम्म, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो कैसे पता किया जाता है ये अंतर जो है?
ये एक्चुअली जो वातावरण है और जो नेचर ऑफ ऑफेंसेस हैं उससे पता चलता है।
जी।
मसलन इंडिया से फैंसीडिल लोग ले जाना की कोशिश करते हैं क्योंकि वहाँ लिकर की मनाही है, तो फैंसीडिल में थोड़ा बहुत सेडेटिव होता है, लोग उसको यूज़ करते हैं नशे के तौर पर। तो फैंसीडिल और उससे रिलेटेड जो दूसरी थोड़ा बहुत नेम चेंज करके कई सारी दवाइयाँ बनती हैं, लोग ले जाने की कोशिश करते हैं, तो हम चेक करते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो हमने अनेकों कंसाइनमेंट फैंसीडिल के बरामद किए हैं बॉर्डर पे, और उसको पुलिस को और दूसरी एजेंसीज को हम देते हैं।
दूसरी चीज़, वहाँ से सोना बहुत आता है। बांग्लादेश की जो गोल्ड कंट्रोल रजीम है उसके मुताबिक पहले तो वो दो किलो सोना देश में ला सकते थे विदाउट ड्यूटीज़, फिर उसको बाद में एक किलो कर दिया गया।
जी। हम्म।
तो वो काफ़ी सस्ता होता है क्योंकि ड्यूटी नहीं लगती वहाँ। इंडिया में जो सोना है वो बहुत महंगा है। तो इन दोनों के बीच में जो रेट का फ़र्क है, इसकी वजह से बहुत लोग प्रेरित होते हैं अवैध तरीके से सोने को बांग्लादेश से यहाँ लाने में।
हम्म।
तो हम सोना भी सौ किलो से ज़्यादा अब तक पकड़ चुके हैं और पकड़ के हम कस्टम्स को और सरकारी एजेंसीज को देते हैं, जिसका हमारे को अब इनाम भी मिलने शुरू हो गए। हमने कोशिश की थी कि सरकार की पॉलिसी है कि सोना जो अवैध को पकड़ा जाता है तो पकड़ने वाले को 20 परसेंट तक इनाम दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो हमने विभिन्न स्तरों पे बात किया है, तो अब वो इनाम थोड़ा मिलना शुरू हो गया है और इससे अच्छा भी रहता है कि उनको भी बूस्ट मिलता है, मोटिवेशन रहता है। और हमारे सिपाही तो वैसे भी सजग हैं, वो कोई ना कोई तरीके से और अच्छी इंटेलिजेंस भी लाते हैं और बहुत कामयाब तरीके से सोने को पकड़ते हैं।
जी।
तो ये एक चैलेंज है। दूसरा मैंने बताया जो इलीगल इमिग्रेशन के लिए कोशिश करते हैं लोग for better life in India, और सेंसिडिल का उस तरफ जाना।
हम्म।
उसके अलावा कई सारी छोटी छोटी रोज़मर्रा की चीज़ें भी लोग चोरी छुपे ले जाना चाहते हैं, जैसे साड़ी हो गया, कंबल हो गया, कई बार सब्जियाँ, चॉकलेट्स, मतलब ऐसी छोटी छोटी चीज़ें भी जो शायद वहाँ मुहैया ना हो।
जी। हम्म।
तो इस वजह से भी थोड़ा सा अच्छा। इसमें कई सारे आई सी पीज़ हैं जहाँ लीगली आप बांग्लादेश जा सकते हैं या बांग्लादेश से इंडिया आ सकते हैं।
हम्म।
तो उसके थ्रू भी देखा गया कई लोग इस टाइप की चीज़ें बहुत सारे ले जाते हैं। तो ये प्रोफाइल का फ़र्क है दोनों में।
अभी हम तकनीक की बात कर रहे थे, ड्रोन की बात कर रहे थे, तो बदलते दौर में एक तो कोशिश ये की जाती है कि हमारे बलों के पास भी तकनीकी सुविधा हो, क्योंकि बहुत सारे दुर्गम क्षेत्र होते हैं जहां वो ड्यूटी कर रहे हैं, ऐसे में तकनीक उनकी मदद कर सकती है।
जी।
साथ में तकनीक से चुनौतियां भी आती हैं। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है उसकी एक चुनौती हमारे सामने है और साइबर अटैक जो है उसकी चुनौती है और साथ ही ड्रोन जैसे आपने बताया।
जी।
तो किस तरह से संतुलन बैठाया जाता है कि तकनीक का कितना सहारा लिया जाए और इन खतरों से कैसे बचा जाए?
देखिए, मैं खुद एक इंजीनियर हूँ।
जी।
आईआईटी दिल्ली से मैंने बीटेक किया और एमटेक भी किया, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि जो मशीन हम खुद हैं, जो टेक्नोलॉजी हमारे अंदर विद्यमान है, उसका अभी तक कोई बराबरी नहीं कर सका है।
हम्म।
जो ह्यूमन इंटेलिजेंस है, ह्यूमन माइंड है, ह्यूमन फैकल्टीज़ हैं, उनकी कोई बराबरी अभी तक नहीं हुई है। तो हमको रिलाई तो आदमी पे ही करना है। We can use technology to augment his capability, उसकी जो क्षमता है उसको बढ़ा सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली आदमी को ही टेक्नोलॉजी यूज़ करना है।
हम्म।
Technology can not overtake a human being. तो ये हमारी फिलोसफी है।
हम्म। जी।
लेकिन जैसे पीएम साहब भी कहते हैं, मोदी जी भी अक्सर कहते हैं कि टेक्नोलॉजी को यूज़ कीजिए, वो हम कर रहे हैं और बखूबी कर रहे हैं।
हम्म।
तो ड्रोन्स तो वैसे तो हमें आपको बताऊं, हमारे महिला कर्मी भी हैं, वो भी बॉर्डर पर तैनात हैं, तो कई ड्रोन तो उन्होंने मार के गिरा दिए हैं।
जी।
हमारी जो लड़कियां हैं उन्होंने अपनी राइफल से ड्रोन्स गिराए हैं।
हम्म।
तो ये सब जानते भी हैं लोग और इसके बारे में बड़ा गर्व भी महसूस करते हैं।
हम्म।
हम भी गर्व महसूस करते हैं और पूरा देश इस बात पे गर्व महसूस करता है कि हमारी बच्चियाँ, हमारी जो सीमा भवानी है, वो भी ड्रोन गिराने में सक्षम है और गिरा देती हैं।
जी। जी। हम्म।
तो दुश्मन के मंसूबे पे पानी फिर जाता है। उसके अलावा हम लोग और ऑब्जर्वेशंस को कुछ बढ़ाए हैं ताकि हमको पता चल जाए जब आ रहा है।
हम्म।
और हमने मशीन्स भी लगाई हैं जो ड्रोन्स को डिटेक्ट करती हैं और उनको निस्ते नाबूद करती हैं ताकि वो अपने मिशन में कामयाब ना हो। तो हमारे प्रयास को देख के दुश्मन भी अपने जो स्ट्रेटजी चेंज करता है।
हम्म।
तो कई बार उन्होंने क्या किया, कुछ हाइट ज़्यादा बढ़ा दी, उसका भी हमने रिस्पॉन्ड किया।
हम्म।
फिर अब दूसरी टेक्निक पे आ गए, वो छोटे ड्रोन ले आए, लो करके निकाल दें, नंबर ज़्यादा कर दें ताकि अगर कुछ भी पकड़े जाएं तो लेकिन फिर भी काफ़ी क्वांटिटी पार हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो हमने चौकसी बढ़ाई, हम एनिमल्स को भी ट्रेन कर रहे हैं इन this, गांव वाले हमारे साथ हैं तो वो हमने गांव वालों के साथ पेट्रोलिंग की, पुलिस के साथ पेट्रोलिंग की, और जो ड्रोन हम देख नहीं पाए लेकिन हम गिरा दिए, क्योंकि जंगल है, खेत हैं, तो उसमें कहाँ गिरा आसानी से उसको ढूंढ पाना पॉसिबल नहीं होता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो पेट्रोलिंग के दौरान या कोई खेती करते हुए अपने खेत में जाता है, वहाँ उसको पड़े मिलते हैं, वो भी BSF को आके बताते हैं कि साहब हमारे खेत में ड्रग्स पड़ा है, और ये वो नहीं लेते या उसका गलत उपयोग करने की कोशिश नहीं करते।
जी। जी। अच्छा।
ये एक बहुत अच्छा समन्वय BSF का सीमा प्रदेश के गांव में और लोगों के साथ जो हुआ है, ये हमको एक बड़ी कामयाबी और एक अच्छी फीलिंग महसूस कराता है।
जी।
कि
जी, मैं ये पूछने भी वाली थी आपसे। अक्सर ऐसा होता है जो वर्दीधारी कर्मी होते हैं, आम लोगों से थोड़ी एक दूरी उन्हें बनाकर रखनी होती है, लेकिन अगर हम BSF की बात करते हैं तो बहुत क्लोज कांटेक्ट रहता है। तो आपने बताया कि लोग मदद करते हैं, तो बहुत अच्छा लगा जानकर।
जी।
कैसे उनमें ये जज्बा पैदा करते हैं? क्या आप भी अपनी ओर से, क्या बल भी अपनी ओर से कुछ प्रयास करता है?
बिल्कुल करते हैं। हम लोगों का सरकार की तरफ से एक फंड मिलता है for doing a programme called civic action programme.
जी।
Civic action programme क्या होता है? सिविक जैसे जानते हैं, it's not military. तो जिस प्रदेश में हम अपनी सेवाएं देते हैं तो उस प्रदेश में जो गांव हैं, जो ग्रामीण हैं, उनकी मदद के लिए कुछ कार्य करने के लिए ये फंड मिलता है।
हम्म। जी।
उसकी मदद से हम ये सिविक एक्शन प्रोग्राम चलाते हैं। उसमें कई जगह स्कूलों में कुछ अगर सामान नहीं है, कुछ बेंचें, ब्लैक बोर्ड, नोटबुक्स, इस टाइप की चीज़ें भी हम सामग्री वितरित करते हैं। या कई बार ज़्यादा गरीब प्रदेश हैं तो वो का सर्दी के लिए कंबल, महिलाओं के लिए कपड़े, साड़ी, इस टाइप की चीज़ें भी हम दे देते हैं।
हम्म।
कुछ खेल कूद का सामान ताकि यूथ जो है अपनी एनर्जी को पॉजिटिव तरीके से लगाए, खेले, अपना रिक्रिएशन भी करे और कुछ अपने शरीर का भी स्वास्थ्य बढ़ाए और हो सकता है कुछ टैलेंट निकल के आए।
हाँ जी। जी।
तो इस टाइप की कार्रवाई हम लोग करते हैं।
जी।
कई बार किसी गांव में कहीं बाढ़ बूढ़ आ रही है तो बंड बनाने का काम, या कोई विपदा आ गई, अर्थक्वेक है, इसमें हम लोग लोकल जो भी हमारे रिसोर्सेज उसको यूज़ करके लोगों की मदद के लिए तुरंत कूद पड़ते हैं।
हम्म। जी।
या जैसे कोविड था उस दौरान हम लोगों ने मदद की लोगों की, एक ऑक्सीजन हॉस्पिटल पहुंचाना या ऑक्सीजन वगैरह की सप्लाई, दवाइयाँ, हमारे जो चौकियाँ होती हैं उनमें हमारे जो डॉक्टर्स होते हैं वो विज़िट करते रहते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो उस दौरान जो गांव वाले होते हैं उनके वहाँ से अगर अस्पताल दूर है तो वो हमारे केंद्र में आके चिकित्सा का लाभ उठाते हैं।
हम्म।
हम जी आज जाते हैं, खासकर बॉर्डर प्रदेशों में या हम कहें छत्तीसगढ़ में जहाँ हमारे जंगलों के अंदर चौकियाँ हैं, जहाँ कोई अस्पताल नहीं है या रोड्स नहीं है वहाँ से अस्पताल जाने की, तो अक्सर हम लोग जो है लोकल्स की इस तरह कई हमने छोटे छोटे फील्ड हॉस्पिटल बनाए जिनमें उनकी सर्जरी तक हम कर देते हैं।
अच्छा, आम लोग वहाँ जा सक जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
ये एक बहुत अच्छा आउटरीच है फोर्सेस का, जो हमको भी अच्छा लगता है क्योंकि लोकल्स ही हमारे पड़ोसी और रिश्तेदार हैं एक तरह से, और उनकी मदद से हमारी जो है एफिशिएंसी और इफ़ेक्टिवनेस और रीच बढ़ जाती है, उनसे इंटेलिजेंस भी हमको प्राप्त होती है।
हम्म। सीमाओं की अभी हमने बात की, तो सीमाएं जब पूरी तरह सुरक्षित हों तब अगर कुछ जोखिम है, खतरा है, तो वो देश के अंदर से भी उभर जाता है कई बार। तो ये जो आंतरिक सुरक्षा है, इसके क्षेत्र में BSF अपनी तरफ से क्या प्रयास करता है, वो चौकसी कैसे होती है?
पहले तो हम सीमा को महफूज करते हैं, जैसे मैंने बताया दोनों बॉर्डर्स पर तैनात हैं हम, और उसके अलावा अगर हमसे कोई छूट के निकल गया ऐसा लगता है तो सेकंड रिंग में भी हम लोगों ने कुछ एलिमेंट होते हैं जो चेक करते हैं कि कोई निकला तो नहीं, या कोई निकला है तो उसकी इंटेलिजेंस कलेक्ट करके उसको पकड़ा जाए। तो अब पहले हम लोगों की अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग डिस्टेंस तक एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी था। जैसे फॉर एग्जांपल राजस्थान में तो दूर तक कोई गांव नहीं है बॉर्डर से, डेजर्ट ही डेजर्ट है, तो वहाँ चालीस पैंतालीस किलोमीटर पचास किलोमीटर तक भी कोई नहीं था, तो हम ही हम होते थे, तो हम ही को पूरा चेक करना था।
हम्म।
जहाँ पॉपुलेशन वाला इलाके हैं, जैसे अगर हम बात करें नेपाल या बॉर्डर की, यूपी और बिहार में, वहाँ तो एकदम सटा हुआ है, तो वहाँ पाँच किलोमीटर का ऐसे था। तो अब सरकार ने यूनिफॉर्मली पचास किलोमीटर का दायरा बॉर्डर से हर स्टेट में कर दिया है, तो उससे हमारी जो है रीच भी बढ़ गई है। It has enabled to follow through if anything has passed, तो we have a greater range in which to cover. उसमें हम इंटेलिजेंस भी यूज़ करते हैं, लोकल पुलिस की भी मदद लेते हैं और एजेंसी उससे भी बात करते हैं, तो इसको हम दूर करने में एक रोल प्ले करते हैं।
हम्म। और नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में भी।
नक्सल प्रभावित क्षेत्र में जैसे मैंने पहले जिक्र किया था, ऑलरेडी हम लोग हैं, वो भी इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंज है।
जी। हम्म।
उसके अलावा हम लोग जो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम्स होती हैं इंक्लूडिंग इन जे एंड के, जे एंड के में भी law and order besides the terrorist problem which was there earlier, अब तो बहुत कम रही है।
ji.
तो उसमें जो लॉ एंड ऑर्डर होता है, जो बलवा होता है कि धरना और बंद वंद इस टाइप की या कोई डेमोन्स्ट्रेशंस या पथराव, उस सबसे भी निपटने के लिए BSF अपना योगदान दे रही है कश्मीर में भी और कई हिस्सों में।
हम्म।
अभी जैसे मणिपुर का आपने सुना होगा कि जो वहाँ प्रॉब्लम हुआ है इंटरनल सिक्योरिटी का, उसमें भी BSF की कंपनीज गई हैं और वो वहाँ तैनात हैं।
हम्म। जी।
और सबसे बड़ी बात, उन्होंने लोगों का भरोसा और दिल जीता हुआ है, तो वो कोई नहीं चाहता कि BSF यहाँ से जाए। और दोनों पक्ष BSF को लाइक करते हैं क्योंकि निष्पक्षता है और भरोसा है।
हम्म।
तो जब कोई डिस्टर्बेंस होती है, वो थ्रेटन्ड होते हैं, वो BSF के कैंप में आके शरण लेते हैं।
जी।
तो हम उनको रखते भी हैं अपनी बैरकों में, सिपाही वहाँ से हट जाते, सिपाही ओपन में आ जाते हैं और अपनी बैरकों में महिलाएं, बच्चे, बुजुर्गों को दे देते हैं और जो है उनको खाना पीना भी खिलाते हैं।
हम्म।
तो ये बहुत अच्छा एक इक्वेशन बना हुआ है मणिपुर में। दोनों पक्ष BSF को लाइक करते हैं और उनका भरोसा BSF के पर है।
हम्म। जी।
और उसके साथ साथ जैसे आपका इलेक्शंस होते हैं, उसमें भी इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंजेस होते हैं, तो उसमें भी BSF जाती है और कुछ वीआईपी सिक्योरिटी करते हैं, कुछ वाइटल इंस्टॉलेशंस को हम लोग गार्ड कर रहे हैं।
हम्म।
तो इस तरह से कई पहलुओं पर इंटरनल सिक्योरिटी के BSF अपना योगदान दे रही है।
जी। और इसके अलावा और भी कई क्षेत्र हैं जहां हम BSF को देखते हैं। श्री नितिन अग्रवाल तो स्वयं एक गोल्फ खिलाड़ी रहे हैं और हम खेलों की बात अगर करें तो BSF हमें वहां नजर आता ही है। तो जो BSF कर्मी हैं उनमें भी जो खिलाड़ी हैं उनको प्रोत्साहित करने के लिए BSF में क्या सुविधाएं हैं और जो खिलाड़ी अपने जब खेल का अभ्यास करते हैं तो जो उनकी अलग ड्यूटी जो होती है, कैसे उनके बीच संतुलन बनाया जाता है?
जी, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। हम लोग स्पोर्ट्स को डे वन से ही अपने एक्टिविटीज़ में शुमार करते हैं। जब ट्रेनिंग के लिए सिपाही हो, चाहे सब इंस्पेक्टर हो, चाहे अफसर हो, जब भी वो ट्रेनिंग के लिए आते हैं, शुरू करते हैं भर्ती के टाइम, तो पहले दिन से ही हमेशा एक तो कंपलसरी स्पोर्ट्स होता है कि मतलब एक स्पोर्ट्स पीरियड होगा ही होगा, तो उसमें वो ग्रुप स्पोर्ट्स खेले जाएंगे, जैसे फुटबॉल या वॉलीबॉल या हॉकी, जो भी टीम गेम होते हैं वो हम खेलते हैं।
हम्म। हम्म।
और फिर उसके बाद भी जो फ्री टाइम होता है उसमें जो ट्रेनीज हैं उनको ये सुविधा है कि वो अपने मर्जी का भी कोई गेम खेल सकें जिसकी सुविधा उस कैंपस में हो। और हम जो कैंपस बनाते हैं उसमें परेड ग्राउंड के अलावा रनिंग ट्रैक बनाते हैं, और जिसमें छोटा स्टेडियम जैसा होता है, कोई बहुत बड़ा स्टेडियम नहीं लेकिन एक काम चलाऊ स्टेडियम होता है जिसमें रनिंग ट्रैक होता है, फील्ड होता है जिसमें शॉट पुट, जैवलिन ये सब चीज़ें थ्रो की जा सकें और एक कंपटीशन भी ऑर्गेनाइज की, इस टाइप का हम लोग बनाते हैं।
हम्म।
कई बार गांव वाले भी उसमें आके उसको यूज़ करते हैं, हमारे साथ खेलते हैं। उसके अलावा वॉलीबॉल नेट्स हर जगह लगे होते हैं। इनफैक्ट हमने तो वॉलीबॉल नेट बड़े कठिन एरियाज में भी लगाए हैं, ताकि जवान अपनी फिटनेस का भी ख्याल रखे और थोड़ा मनोरंजन, रिक्रिएशन हो, नहीं तो बड़ा मुश्किल होता है।
हम्म।
जहाँ कोई आदमी नज़र नहीं आता, एक घास का ब्लेड नहीं नज़र आ रहा, वहाँ पे आदमी लगातार दो तीन महीने अगर ड्यूटी करे तो आप उसकी मानसिक स्थिति समझ सकती हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
जहाँ भी हम सिपाही रखते हैं या कोई भी BSF का सदस्य होता है, कुछ ना कुछ स्पोर्ट्स का हम लोग ज़रूर बनाते हैं। मैं भी ऑफिसर्स को इनकरेज करता हूँ, जब भी आप जाते हैं किसी यूनिट में, इंस्पेक्शन पे, दौरे पे, विजिट में, तो सिपाहियों के साथ, अपने साथियों के साथ ज़रूर कुछ ना कुछ खेलते हैं।
हम्म।
मैंने तो ये हमेशा करता हूँ। मैं सारे, जैसे मैंने आपसे पहले बताया था कि मैं हर फोर्स में काम कर चुका हूँ, सी एस एफ से लेके I T B P, S S B, C R P.
जी।
तो मेरा शुरू से ये रहा है कि मैं जब भी किसी यूनिट में विज़िट करता हूँ तो हमारे साथी जो वहाँ सैनिक हैं उनके साथ अवश्य कुछ ना कुछ खेलता हूँ।
हम्म। जी।
या तो वॉलीबॉल खेल लेता हूँ, नहीं तो क्रिकेट खेल लेता हूँ, और कुछ नहीं हुआ तो उनके साथ दौड़ लगा ली और कोई सिटअप लगा लिए, लॉन्ग जंप, इस टाइप की चीज़ें, ताकि उनका एक खेलों के प्रति रुझान बना रहे और वो खेलते रहे।
जी।
और आप तो जानती हैं कि खेल के क्षेत्रों में पैरामिलिट्री फोर्सेस जो हैं, BSF समेत सबने काफ़ी योगदान दिया है और देश को कई सारे खिलाड़ी दिए हैं। हिंदुस्तान की अगर BSF की बात करें तो हमारे अजीत पाल सिंह जी जो है ओलंपिक भारतीय टीम के कप्तान थे जब हमने गोल्ड मेडल जीता था 75 में।
जी।
और उसके अलावा अनगिनत खिलाड़ी हैं, वॉलीबॉल हो चाहे स्विमिंग, और हर खेलों में बलों ने योगदान दिया, इंक्लूडिंग BSF.
जी। हम्म।
जी।
और जो मेरी उम्र के हमारे श्रोता होंगे वो तो तुरंत परवीन कुमार, ये नाम तो तुरंत उनके जहन में आया होगा, क्योंकि भीम के रोल में उन्होंने देखा है उनको और एक जाना माना नाम उस वक्त वो घर घर में थे।
जी जी। हम्म। बिल्कुल।
तो अभी हमने बात की कि बहुत दुर्गम क्षेत्र में ड्यूटी करते हैं जब कर्मी, तो नितिन जी ये बताइए कि ऐसे में उनके जो मानसिक स्वास्थ्य है उसका कैसे ध्यान रखा जाता है, किस तरह से उन्हें थोड़ा सहज महसूस करवाया जाता है, क्या इसका भी कुछ प्रावधान है BSF में?
हम्म। जी बिल्कुल है। एक तो हमने बडी पेयर सिस्टम शुरू किया हुआ है, मतलब हर सैनिक के साथ एक और सैनिक है जो उसका एक खास दोस्त है, एक तरह से उसको ले, तो वो ड्यूटी इकट्ठे करते हैं, ज़्यादातर टाइम साथ रहते हैं, तो एक दूसरे के दुख सुख को जानते हैं और एक दूसरे को ढांढस भी बनाते हैं, समझाते हैं और उसकी मदद करते हैं आपस में। और उसका एक और काम ये भी है कि अगर उसको लगता है कि मेरे बडी का कुछ मानसिक संतुलन गड़बड़ाया हुआ है या ज़्यादा डिप्रेशन की तरफ जा रहा है, तो अपने सीनियर को बताते हैं, तो उसका उपचार के लिए उसे छुट्टी अगर आवश्यकता है या घर में कोई और मदद की आवश्यकता है, कोई पुलिस का प्रॉब्लम है वहाँ, तो वहाँ के एसपी से बात करना और जो भी मदद संभव है उसमें हम लोग प्रयत्न करते हैं।
हम्म। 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 जी।
छुट्टी की आवश्यकता है तो उसका भी देखते हैं। वैसे तो छुट्टियाँ अब काफ़ी हो गई हैं, सरकार ने जो है काफ़ी छुट्टियाँ दी हुई हैं, लेकिन ड्यूटीज़ भी इतनी ज़्यादा होती हैं, हमेशा छुट्टी सबको एक साथ नहीं छोड़ा जा सकता, वो भी एक कठिनाई है।
हम्म। जी।
सारे सैनिक एक साथ दिवाली नहीं मना सकते, कुछ लोग जा सकते हैं घर लेकिन ज़्यादातर नहीं जा सकते, तो इतना हमारे पास रिजर्व नहीं होता कि हम ज़्यादा लोगों को छोड़ सकें।
हम्म। जी। हम्म।
तो इस साल दिवाली में नहीं, अगले साल देखेंगे, शायद घर में मनाएं, वो भी कोई भरोसा नहीं है।
हम्म।
लेकिन उसका उनको गम भी नहीं है कि यार ठीक है अपने साथियों के साथ दिवाली मना रहे हैं ड्यूटी में, वो भी ठीक है, चलेगा। घर वाले महसूस करते होंगे कि शायद घर आते तो अच्छा रहता, लेकिन हम लोग उसको गम नहीं मानते। हाँ
क्योंकि ये कहा भी जाता है कि न्यू रिक्रूट्स जो होते हैं, जब वो एकेडमी में आते हैं, जो प्रशिक्षण होता है वो इंसान से उन्हें फौलाद बना देता है, तो ये पूरी एक जर्नी रहती है।
फौलाद। हाँ, तो वो माइंड टफनिंग भी एकेडमी से ही शुरू हो जाती है, ट्रेनिंग के डे वन से ही।
जी।
तो कई बार सोचते होंगे बड़ा कड़क बोलते हैं कमांडर्स वगैरह, तो ये एक तरह से एक सिस्टम ही बन गया है और उसमें ढल गए हैं सब लोग, और उसी से मेंटल टफनेस भी एक तरह से कंट्रीब्यूट होती है। तो उनको कठिन परिस्थितियों में रहते हैं, ज्योग्राफी की भी चैलेंज होता है, टेरेन का चैलेंज होता है, क्लाइंब करके जाना, फिर खाने पीने का हर सामान मुहैया नहीं होता कई जगह, उसमें जो मिल रहा है उसमें गुजारा करना, दूर से पानी लाना, ये सब भी होता है कहीं कहीं, क्योंकि जो टोपोग्राफी के चैलेंजेस हैं, क्लाइमेट के चैलेंजेस हैं, बहुत ज़्यादा ठंड है, कहीं बहुत ज़्यादा गर्म है, इसको भी झेलना है।
हम्म। जी। हम्म।
हो सकता है आप कश्मीर से आते हो लेकिन आप राजस्थान में ड्यूटी कर रहे हैं, आप हो सकता है मद्रास से हैं या साउथ से कहीं ऐसे हैं और कश्मीर में पोस्टेड है एकदम हाइट पे, चौदह हज़ार फुट की ऊंचाई पे, जहाँ टेम्परेचर माइनस थर्टी तक जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारे चैलेंजेस भी हैं जो फिजिकल चैलेंजेस हैं और ये कहीं ना कहीं माइंड को भी टफ करते हैं।
जी।
तो हमारा काउंसलिंग का भी सिस्टम है, और छुट्टी जब आता है सिपाही, छुट्टी जब जाता है और छुट्टी से आता है तो कमांडेंट से उसका इंटरव्यू होता है, वो भी एक एसेस करने का मौका मिलता है।
हम्म।
फिर हमारे सुबह शाम रोल कॉल होता है, तो उसमें हम लोग इकट्ठा होते हैं, तो उसमें भी एक अवसर होता है अगर कुछ बताना है।
जी।
और वैसे भी जो सुपीरियर होते हैं हमेशा एक्सेसिबल होते हैं, तो अगर किसी को कोई कष्ट है तो वो बता देते हैं।
अभी बातचीत में सीमा भवानी एक शब्द आया और मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारे रेडियो के जो श्रोता है वो इस नाम से भली-भांति वाकिफ़ हैं, वो जानते हैं, क्योंकि गणतंत्र दिवस परेड हो या अन्य प्रमुख आयोजन जो होते हैं, जब हम उनकी कमेंट्रीज करते हैं तो ये एक नाम है जो सबका ध्यान आकर्षित करता है, सीमा भवानी टीम। तो महिला होने के नाते मेरे मन में एक सहज कौतूहल भी है और ये मेरी यहाँ पे ड्यूटी भी है, फ़र्ज़ भी है, मैं आपसे पूछूं कि जो महिला कर्मी हैं उनके कल्याण के लिए क्या योजनाएं हैं और क्या अलग से उनको कुछ सुविधाएं भी दी जाती हैं, और सीमा भवानी का जो पूरी एक परिकल्पना थी ये कैसे शुरू हुई?
महिलाएं तो काफ़ी टाइम से बल में आ रही हैं। अभी BSF में ही साढ़े आठ हज़ार से ज़्यादा महिलाएं हैं और कई महिला अफसरान भी हैं जो सारा कुछ काम ड्यूटीज़ करती हैं जो पुरुष कर्मी करते हैं।
जी। हम्म। जी।
राइफल उठा के जाना, ऑपरेशंस में पार्टिसिपेट करना, बॉर्डर को गार्ड करना, मोर्चे को गार्ड करना, एलएमजी तक लेती हैं जो भारी हथियार है, और बखूबी उसको निभा रही हैं। लेकिन जो नेचुरल डिफरेंसेस हैं उसकी वजह से कुछ कठिनाइयाँ भी आती हैं, तो उनके लिए जहाँ तक हो सकता है हम मदद करते हैं, कुछ स्टेप्स लेते हैं।
हम्म।
फॉर एग्जांपल सेपरेट टॉयलेट्स बनाते हैं, उनका रिहाइश का थोड़ा सा ज़्यादा कंफर्टेबल हम करने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
फिर उनको बच्चों से रिलेटेड जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं उसके लिए भी हम लोग प्रावधान करते हैं। छुट्टियों का भी है, वो तो भारत सरकार ने सबको लीव दे रखी है चाइल्ड केयर लीव के बारे, तो वो भी हम ज़्यादा से ज़्यादा मदद करते हैं।
जी। हम्म।
कोशिश करते हैं कि उनको उनके जो प्रदेश हैं उनके आसपास रखा जाए ताकि उनके घर परिवार से उनको मदद मिल सके। लेकिन ज़्यादातर केस में ऐसा हमेशा संभव नहीं होता। अगर आप सोचें कि आज महिला में भर्ती हुई हूँ तो ज़िंदगी भर अपने घर के आसपास सेवाएं दूंगी, ऐसा नहीं हो पाएगा।
हम्म।
लेकिन हम कोशिश ये करते हैं कि जब आपको ज़्यादा ज़रूरत है उस टाइम के आसपास आपको ज़रूर ऐसा दें कि ताकि आप ड्यूटी कर सकें।
हम्म। तो ऐसे में सीमा भवानी टीम अलग से ये कैसे बनी?
सीमा भवाना टीम जो अलग से बनी, पहले ये पुरुष ही करते थे।
जी।
आपने देखा होगा बचपन से कि जाबाजों की टीम होती थी, मोटरसाइकिल पे अलग अलग करतब दिखाते थे।
हाँ जी। हम्म।
तो ये जब महिलाएं आने लगी तो उनमें से कुछ एक आध मोटरसाइकिल खुद चलाती थी या साइकिल तो बहुत लोग चलाती हैं, तो फिर कुछ ने मोपेड चलाई, मोपेड एक आती थी बिना गियर की एक गाड़ी, तो फिर कुछ स्कूटर चलाती थी, तो फिर कुछ ने कहा अरे मोटरसाइकिल भी चला लेंगे।
हम्म।
तो ऐसे कर करके इसकी उत्पत्ति हुई और ऊपर से बढ़ावा मिला तो टीमें तैयार हो गई।
हम्म। जी। जी, मुख्य आकर्षण रहता है ये भी गणतंत्र दिवस परेड का।
जी बिल्कुल। उसके अलावा हमसे बहुत लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि साहब हमारा ये फंक्शन है, इसमें हम चाहते हैं सीमा भवानी को भेज दीजिए, मुझे करें, लेकिन वो पूरे हिंदुस्तान में हर फंक्शन में ट्रैवल नहीं कर सकती हैं।
हम्म। जी।
जी।
जी, जैसे परिवार के जो सबसे बड़े सदस्य होते हैं उनकी जिम्मेदारी कुछ ज्यादा होती है, वैसे ही मैं ये आपसे जानना चाहती हूँ कि BSF के डीजी होने के नाते श्री नितिन अग्रवाल पर पूरे BSF के लिए जो कल्याणकारी योजनाएं हैं उनको चलाने की कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि जब परिवार का कल्याण जो है वो होता रहेगा, उन्हें सुविधाएं मिलती रहेगी, तभी कर्मी निश्चिंत होकर अपनी ड्यूटी भी कर पाएंगे।
हम्म। जी।
तो ये जिम्मेदारी कितनी बड़ी है?
ये मैडम, ये तो बहुत ही अच्छा आपने सवाल पूछा। दरअसल ये जिम्मेदारी कम सौभाग्य ज़्यादा है कि दो लाख पैंसठ हज़ार की ये फौज है, और जब हम एक फौजी की बात करें तो परिवार साथ में ही जुड़ा होता है, क्योंकि फौजी की लाइफ अलग नहीं है, उसके साथ ही परिवार भी डिपेंडेंट रहता है, तो उसको जो होता है उससे वो भी इफेक्ट होता है। तो इसके लिए अभी जैसे मैंने समझा है कि थोड़ा सा पोस्टिंग्स और ट्रांसफ़र को लेकर दिक्कतें महसूस आती हैं। फॉर एग्जांपल, हमारी या तो ड्यूटी वेस्टर्न फ्रंट पे है पाकिस्तान बॉर्डर में, या फिर ईस्ट में है बांग्लादेश बॉर्डर में, और कुछ टुकड़ियां हमारी नक्सल क्षेत्र में।
हम्म।
उसके अलावा हमारा बीच में कोई प्रेजेंस नहीं है अदर देन ट्रेनिंग सेंटर्स, और एक हमारा दिल्ली में हेडक्वार्टर है। तो दो लाख पैंसठ हज़ार की फौज में ज़्यादातर लोग एक बॉर्डर पे ड्यूटी कर लिया, अब दूसरे बॉर्डर पे जाते हैं, फिर कर लिया, फिर अगले बॉर्डर पे आते हैं, तो बॉर्डर टू बॉर्डर वो लोग ज़्यादातर मूव करते हैं।
हम्म।
तो इसमें कठिनाइयाँ आती हैं पारिवारिक तौर पर। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि बीच में कुछ ना होने की वजह से हम उनको ज़्यादा रिलीफ नहीं दे पाते। थोड़ा बहुत कोई हेडक्वार्टर में बैठ गया, थोड़े दिन के लिए एनडीआरएफ बटालियन में चला गया, इसके अलावा हमारे पास बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं है।
जी।
और जितनी हमारी संख्या है उस तर्ज पे लाने के लिए हमें हिंटरलैंड में अगर कुछ हमारा होगा तब हम उनको दे पाएँगे। तो उससे रिलेटेड जो हमारी पॉलिसीज़ हैं उनमें सुधार करने के लिए मैंने अभी एक कमेटी गठित की है ताकि ज़्यादा सेटिस्फेक्शन बढ़ सके, उन बल के क्या सुझाव है वो भी लेके उसको देखें कैसे हम बेहतर बना सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा तो उनको इसी से फ़र्क पड़ता है।
हम्म। जी।
तो इसी के लिए मैंने इसमें एक कमेटी अभी बनाई है, इसमें पहल की है।
हम्म। विडो वेलफेयर स्कीम भी उसमें शामिल है?
विडो वेलफेयर भी, ये तो ट्रांसफ़र की बात हुई।
जी।
उसके अलावा जो हमारी वीरांगनाएं होती हैं, जो उनके लिए भी हम आवास की व्यवस्था करते हैं अपने कैंप के अंदर, जब तक उनके बच्चे बड़े हों, पढ़ें, हम उनको देते रहते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो जिनको आवश्यकता होती है, कुछ तो अपने गांव छोड़ के नहीं आना चाहती हैं, कुछ जो आती हैं हम उनको अपने पास रखते हैं और जो कैंप में जो भी सुख सुविधाएं हों दे सकते हैं उनको पूरी देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनकी पेंशन्स देखते हैं कि उनको बराबर टाइम से मिलते रहे। उनके बच्चों का भी देखते हैं कि हमारे जो BSF के स्कूल हैं या पास के केंद्रीय विद्यालय हैं उनमें दाखिले के लिए भी हम श्रम करते हैं और अपने स्कूल में तो दे ही देते हैं, केंद्रीय विद्यालय में भी लार्जली हो जाता है।
जी।
गुजरात में गांधीनगर में हमने अभी 24 क्वार्टर्स सीएसआर के ज़रिए एलएनजी पेट्रोनेट कंपनी ने बनाए थे, तो वही अभी उद्घाटन हुआ है, तो 24 वीरांगनाओं को वो क्वार्टर्स दिए गए हैं।
हम्म हम्म।
और एक और भी चीज़ है, अगर कोई सर्विस में किसी की डेथ होती है या शहादत होती है तो उसमें एक प्रावधान है सरकारी नियमों के अनुसार कि उसके परिवार के किसी जो फिट आदमी है या औरत है उसको नौकरी दी जाती है।
हम्म। जी।
तो कई बार उनके बच्चे नौकरी पा जाते हैं, कई बार भाई पा जाते हैं अगर शादीशुदा नहीं है तो, नहीं तो कई बार वाइफ ले लेती हैं।
हम्म। जी।
तो ये भी एक स्कीम है। तो हम उनको भर्ती करने के लिए कई बार अपने नियम को थोड़ा रिलैक्स भी कर देते हैं, क्योंकि हमारा मिशन है कि उस परिवार को थोड़ा सा कुछ रिलीफ देना।
जी। हम्म।
तो इसलिए और हमको उसी तरह से हम उनको थोड़े हल्के कामों में भी आवश्यकता हो तो यूज़ कर लेते हैं या पोस्टिंग में घर के आसपास करने की कोशिश करते हैं ताकि उसको अपने गम से निपटने के लिए थोड़ी मदद मिल सके।
हम्म। BSF सरकारी जो योजनाएं होती हैं उनको भी बहुत ध्यान में रखते हुए अपनी कार्यप्रणाली में बदलाव करते हैं या नई कार्यक्रम जो हैं वो शुरू करते हैं।
हम्म,
चाहे हम मेरी माटी मेरा देश की बात करें या फिर हम बात करें कि ये पूरा जो साल है वो मोटा अनाज वर्ष घोषित किया गया, इसकी बात हो जी, तो ऐसे में क्या आयोजन खास रहे BSF की ओर से?
हम्म, हम्म, मिलेट। देखिए, मेरा माटी मेरा देश तो एक फिनोमिनल सक्सेस रहा है।
हम्म।
कल्चर मिनिस्ट्री की सेक्रेटरी मैडम ने भी एक बार हमको फ़ोन किया था कि ऐसे ऐसे कर रहे हैं, इसमें BSF का भी सहयोग हो जाए। तो हम लोगों ने तो अपने सारे यूनिटों को कहा, तो they rose to the occasion और काफ़ी उन्होंने अच्छे लेवल पे उसमें पार्टिसिपेट किया गाँव से लेके वो जो कलश यात्रा थी वो तब तक पूरा जो है BSF ने मुझे लगता है कि एक सब्सटेंशियल योगदान उसमें दिया है। फिर उसके अलावा आज़ादी का अमृत महोत्सव अभी खत्म हुआ है, आपने देखा होगा एक साल, इसमें भी अनगिनत प्रोग्राम BSF ने किए हैं और देश के हर कोने में सब बलों ने किए हैं, BSF ने भी किए हैं।
जी। जी।
और उसके अलावा सरकार के जो सफाई अभियान था कि उसमें हम लोगों ने सड़कें साफ की, सब लोगों ने एरिया बांट लिए थे कि इस इस एरिया को हम साफ करेंगे, तो प्रधानमंत्री जी की कॉल पे वो सब ने हम लोगों ने वो पब्लिक प्लेसेस को साफ किया है।
हम्म। हम्म। जी।
रक्तदान करते हैं हम, और भी कई प्रोग्राम्स है जैसे मिलेट का आपने कहा, तो इसका हमने जो है नोडल बन गए हैं।
हम्म।
BSF is a nodal agency among all the CAPFs।
ji.
जाहिर सी बात है अगर नोडल हैं तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं, तो उसके लिए हमने मिनिस्ट्री है उनके थ्रू पहले कोर्सेज चलाए और अपने कुक ट्रेन कराए और दूसरे बलों के भी हमने कुक्स बुला के उनको भी ट्रेनिंग दिलवाई कि इसमें क्या-क्या व्यंजन बना सकते हैं।
हम्म। हम्म।
Food doesn't have to be a homework, you know, food can be enjoyable also.
ji. जी।
तो ऐसा नहीं है कि वो जो है ज़बरदस्ती खाना ही है, अगर हम मिलेट खाना है तो उसका भी स्वादिष्ट खाना, पौष्टिक खाना बना सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो इसलिए तरह तरह के व्यंजन बनाने की कोशिश की है। और अभी छः तारीख को मैंने ही इनॉग्रेट किया था एक हमारे BSF में हेडक्वार्टर में एक मिलेट का मेला था, तो उसमें कई जो संस्थाएं हैं जो मिलेट के प्रोडक्ट्स बना रही हैं उन्होंने अपने वेयर्स डिस्प्ले किए थे, तो लोगों को उसमें खूब जानकारी मिली और ख़रीदने का ज़रिया भी पता चला कि कहाँ से क्या-क्या मिल सकता है।
जी। हम्म।
जो हम चाय के साथ स्नैक्स खाते हैं वो भी मिलेट के हो सकते हैं और पौष्टिक, और
जी। हम्म। यानी स्वयं तो बदलाव कर रहे हैं, लेकिन आपको देखकर जो बाकी लोग हैं वो भी प्रेरित होंगे।
वो भी बदले हैं, हाँ, और उनके लिए सहूलियत हो और जो इससे जुड़ना चाहते हैं वो भी कुछ अपना एक रोज़गार पा सके।
जी। जी। हम्म।
और जब जाहिर सी बात है जब आप कुछ बनाना शुरू करेंगे तो you will hire a few hands, तो उनको भी रोज़गार मिलेगा।
जी, बिल्कुल रोजगार मिलेगा।
तो ये बहुत अच्छी चीज़ है और हम पौष्टिक चीज़ों की तरफ जा रहे हैं।
हम्म। जी।
जो हम ये नमकीन मिक्सचर और ये भारी भारी बिस्किट खाते हैं उससे बजाय अगर हम ये सेवन करें चाय के साथ तो ज़्यादा मेरे ख्याल में ठीक होगा और इससे फ़ायदे ही फ़ायदे नज़र आ रहे हैं।
हम्म। जी। जी। हम्म।
उसके पहले छावला जो हमारा कैंप है उसमें एक कैंप चलाया था इसके बारे में। तो अब BSF का जहाँ तक सवाल है, हमारे सिपाही के मेस से लेके अफसर मेस तक हर मील में एक ना एक मिलेट का आइटम होता है।
हम्म।
तो ये बहुत बड़ा बदलाव है।
अरे वाह! हम्म, सच में।
और हमारे जो बड़े फंक्शंस होते हैं, जो सेरेमनीज होती हैं, उसमें भी कम से कम एक मिलेट का आइटम होता है और मिठाइयों में भी एक मिलेट का आइटम होता है।
हम्म। जी।
इधर निज़ामुद्दीन में हमारा मेस है, वो जो मिलेट की खीर बनाते हैं उससे बढ़ के कोई मिठाई नहीं आपको लगेगी।
हम्म। <laughs>
तो ये मिलेट में तो बहुत ही काफ़ी रिवोल्यूशन आया है।
तो ये बिल्कुल एक आम लोगों जैसी बात हो गई, जैसे हम खाने-पीने की बात करते हैं और एंजॉय करते हैं। अब एक सवाल मैं आपसे ये पूछूँगी नितिन जी कि जिन्होंने वर्दी पहनी है या कहें कि वर्दी कमाई है, वो तो देश सेवा अपने तरीके से कर ही रहे हैं, अपनी ड्यूटी पर हैं।
जी। जी जी।
जो बिल्कुल आम लोग हैं, जिन्हें ये सौभाग्य नहीं मिला या अवसर नहीं मिला प्रयास करने के बाद भी, वो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो भी काम कर रहे हैं, उसके साथ-साथ किस तरह से देश सेवा कर सकते हैं, उनसे क्या उम्मीदें हैं?
ये जो आपने सवाल पूछा, ये 2001 में मैं जब एक ज़िले का एसपी था केरल में, तो स्कूलों में मुझे बुलाया करते थे बच्चों से इंटरेक्शन के लिए।
जी। हुँ। जी।
तो एक बार मैं स्टेज पे बैठा था, एक बच्चे ने सवाल पूछा है, तकरीबन ऐसा ही है जो आपने पूछा।
हुँ। जी।
उसने पूछा कि साहब ये बताइए कि जो आर्मी का सिपाही है या पुलिस का सिपाही है या कोई और है, तो सबसे ज़्यादा देशभक्ति या देश सेवा कौन कर रहा है? तो it really foxed मी, ये तो बड़ा पॉलिटिकली सेंसिटिव सवाल भी पूछ रहे हैं और डिफ़िकल्ट भी आंसर करना।
हुँ। जी। हुँ।
तो हमने उसको बताया कि देखिए, चाहे टीचर हो स्कूल का, चाहे फौज का सिपाही हो, चाहे पुलिस का सिपाही हो, चाहे स्टूडेंट हो और चाहे पियोन हो, चाहे पोस्टमैन हो, जो भी अपनी ड्यूटी ईमानदारी से और निष्ठा से कर रहा है, वही सच्ची देश सेवा कर रहा है।
हुँ। हुँ।
तो यही मैं आज दोहराना चाहता हूँ कि डजेंट मैटर कि आप क्या जॉब कर रहे हैं, आप कुछ भी हो सकते हैं, आप चाहे बस ड्राइवर भी हो सकते हैं, लेकिन अगर आप समय से बस चलाते हैं, ईमानदारी से अपनी ड्यूटी करते हैं, पैसेंजर्स का ख्याल रखते हैं, गाड़ी का ख्याल रखते हैं और ईमानदारी से जो खर्चा होता है वही बता के उसका सब करते हैं, तो आप देश सेवा कर रहे हैं।
हुँ। जी। हुँ। बहुत अच्छी बात आपने कही और अक्सर ये लोगों के मन में आता है सवाल, लेकिन ये जो जवाब आपने दिया इसको जीवन में उतारना आसान भी है लेकिन कठिन भी है।
हाँ
तो लगातार अभ्यास करते रहेंगे तो अपनी ओर से हम भी देश के लिए कुछ कर पाएँगे।
हाँ हाँ बिल्कुल, देश जो है सब चीज़ों से बनता है।
जी।
सुरक्षा तो एक पहलू है। जो इंडस्ट्रियलिस्ट है वो भी अगर ईमानदारी से अपने पूरे टैक्स देता है, रोजगार जनरेट करता है, जीडीपी देश के लिए बनाता है, वो भी देश की सेवा कर रहा है।
हुँ। जी।
तो हमको उस नज़रिए से देखना है, चाहे स्कूल टीचर जैसे मैंने कहा, चाहे पोस्टमैन है, चाहे कोई सफाई कर रहा है, सब हम देश की सेवा कर रहे हैं अगर हम निष्ठा ईमानदारी से उसको करें।
जी, मैं उम्मीद करती हूँ कि इस समय हमारे जो भी श्रोता हमें सुन रहे हैं, वो चाहे किसी भी उम्र के हों, किसी भी पेशे के हों, लेकिन आपकी इस बात से उन्हें ज़रूर कुछ ना कुछ मिलेगा। अब ये बताइए कि 59वें स्थापना दिवस पर महानिदेशक BSF श्री नितिन अग्रवाल का अपने बल और परिवार के लिए क्या संदेश है?
मैं उनसे सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि जो आपने प्रतिज्ञा ली है अपनी ट्रेनिंग पूर्ण करने के पश्चात कि मैं देश की सेवा करूँगा, देशवासियों की रक्षा करूँगा और देश की रक्षा करूँगा, तो वो तभी संभव है जब आप पहले खुद अपनी रक्षा कर पाएँ और उसके लिए आवश्यक है कि अपने स्वास्थ्य को एकदम दुरुस्त रखें और जब तक आपकी सर्विस है तब तक मैं उनको अक्सर कहता हूँ अपने साथियों को कि आपका जो शरीर है ये राष्ट्र की संपत्ति है, तो उसको महफूज रखिए।
हम्म। जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और मैं बिल्कुल आम लोगों की ओर से, सिविलियंस की ओर से ये कहना चाहूँगी कि मेरी होली का गुलाल ज़्यादा महकता है, मेरी दीपावली का दिया अधिक टिमटिमाता है और मेरी ईद की सेवइयों की मिठास कुछ और बढ़ जाती है जब हमें ये पता होता है कि हमारे सीमा प्रहरी सब कुछ पीछे छोड़कर देश की रक्षा में हर समय तैनात हैं। तो हर देशवासी की ओर से मैं आपके प्रति आभार व्यक्त करती हूँ, आपको धन्यवाद कहती हूँ। साथ ही जहाँ पढ़ाया जाता केवल माँ की खातिर मर जाना, जहाँ सिखाया जाता केवल करके अपना वचन निभाना, जियो शान से मरो शान से, जहाँ का है कौमी गाना, बच्चा बच्चा पहने रहता जहाँ शहीदों का बाना, उस धरती के अमर सिपाही पीठ दिखाना क्या जाने, मेरे देश के लाल हठीले शीश झुकाना क्या जाने। इन पंक्तियों के साथ डीजी BSF श्री नितिन अग्रवाल, मैं आपको आभार व्यक्त करती हूँ और साथ ही पूरे बल को स्थापना दिवस की बधाई देती हूँ, शुभकामनाएं देती हूँ। आकाशवाणी परिवार की ओर से आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने हमें समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद नीलम जी और पूरे आकाशवाणी परिवार को मेरी तरफ से धन्यवाद।
अभी आप सीमा सुरक्षा बल BSF के उनसठवें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में बल के महानिदेशक श्री नितिन अग्रवाल IPS से राष्ट्र निर्माण में सीमा सुरक्षा बल के योगदान पर विशेष भेंटवार्ता सुन रहे थे। भेंटकर्ता थी वरिष्ठ प्रसारण कर्मी नीलम मलकानिया।